Hello students, welcome to the PNT coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले एक क्वेश्चन जिसमें बोला गया है what is the role of saliva in digestion of food. तो बेसिकली इस क्वेश्चन में बोला गया है कि फूड के डाइजेशन में saliva का रोल यानी कि saliva का क्या काम रहता है। तो आज की इस वीडियो में यही कवर करेंगे, तो चलिए करते हैं स्टार्ट। तो बेसिकली जो ये saliva है वो मॉइस्टन करता है फूड को। तो यहाँ पे जो मॉइस्टन वर्ड है इसका मतलब स्टूडेंट्स गीला करना होता है। तो ये जो saliva है जो कि आपके जीभ से थूक निकलती है, टंग से जो एक लिक्विड निकलता है, ओके, तो ये जो saliva है वो गीला करता है फूड को, ताकि जो ये फूड है वो इजीली स्वेलोइंग हो जाए। स्वेलोइंग का मतलब होता है कि वो इजीली निगलने में हमको आसानी हो, ओके। तो saliva जो है वो खाने को गीला कर देता है ताकि उसको निगलना आसान हो जाए। इसके अलावा ये जो saliva होता है वो कंटेन करता है डाइजेस्टिव एंजाइम्स, ओके। तो जैसे कि स्टूडेंट्स पिछले वीडियो में हमने आपको ऑलरेडी बता चुके हैं कि यहाँ पे कुछ ग्लैंड्स होते हैं, ओके, एंड ये जो ग्लैंड होते हैं वो जनरली एंजाइम्स को सेक्रेट करते हैं, एंजाइम को निकालते हैं। तो ये जो saliva है इस saliva में एक्चुअली डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं जिसको हम बोलते हैं सलाइवरी एमाइलेज, ओके। एंड ये जो सलाइवरी एमाइलेज है जनरली हमारे फूड में जो स्टार्च प्रेजेंट होता है उस स्टार्च को ब्रेक डाउन करता है, तोड़ता है, कन्वर्ट करता है शुगर के अंदर, ओके स्टूडेंट्स। तो बेसिकली यही सा सिंपल सा यूज़ है saliva का हमारे फूड के डाइजेशन में। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।